शिक्षा विभाग बिहार सरकार द्वारा कल एक प्रेस विज्ञप्ति जो है वो जारी किया गया था, जिसे आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। और ये जो आपका प्रेस विज्ञप्ति है आज के न्यूज़पेपर में भी जो है आप देख सकते हैं। इस प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से शिक्षा विभाग की तरफ से बोला गया था कि विज्ञापन संख्या छब्बीस बटा दो हज़ार तेईस यानी B P S C T R E first का जो आपका पूरक परिणाम है यानी सप्लीमेंट्री रिजल्ट है, तो इसमें जो भी चयनित शिक्षक अभ्यर्थी हैं और यहाँ पर विज्ञापन संख्या सत्ताईस बटा दो हज़ार तेईस यानी B P S C T R E two में जो भी यहाँ पर सफल शिक्षक अभ्यर्थी हैं, जो किन्हीं भी कारणवश आप लोग का काउंसलिंग और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं हो पाया है और जो आपके औपबंधिक नियुक्ति पत्र है वो आप यहाँ पर नहीं प्राप्त कर पाए हैं, तो काउंसलिंग कराने और औपबंधिक नियुक्ति पत्र प्राप्त करने की अंतिम तिथि शिक्षा विभाग की तरफ से इकतीस जनवरी 2024 को संध्या के पाँच बजे तक आपके यहाँ पर निर्धारित जो है आपकी की गई है। जो कि ये जो आपका डेट है इकतीस जनवरी 2024, तो इस डेट को लेकर बहुत सारे ऐसे जो शिक्षक हैं जिनका काउंसलिंग वगैरह कंप्लीट हो चुका, औपबंधिक नियुक्ति पत्र आप यहाँ पर प्राप्त कर लिए हैं और यहाँ पर या तो आवासीय प्रशिक्षण में है या फिर बीआरसी के माध्यम से जो आपका स्कूल टैग है उसमें आप हैं, तो आप लोग इस डेट को लेकर आप यहाँ पर कंफ्यूज हो गए कि यहाँ पर क्या है कि अब यहाँ पर जो आप लोग का स्कूल आवंटन है तो क्या आपका यहाँ पर इकतीस जनवरी 2024 के बाद यहाँ पर आपका होगा, क्योंकि यहाँ पर जो आपका काउंसलिंग का अंतिम तिथि और यहाँ पर औपबंधिक नियुक्ति पत्र का अंतिम तिथि शिक्षा विभाग की तरफ से इकतीस जनवरी 2024 आपका किया गया है। तो देखिए जो पहले से ऑलरेडी आप लोग यहाँ पर आपका हर एक चीज़ कंप्लीट हो चुका है, तो आपके लिए ये जो आपका इकतीस जनवरी 2024 है इस डेट से आपको किसी भी तरीके का लेना देना जो है आपका नहीं है। यहाँ पर जो भी पहले से जो भी यहाँ पर शिक्षक शिक्षक हैं जिनका हर एक चीज़ काम यहाँ पर आप लोग का कंप्लीट हो गया है, तो यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से बोला गया था कि 26 जनवरी 2024 के बाद से यहाँ पर क्या है कि आप लोग का जो स्कूल आवंटन है वो आपका यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से आप सभी लोगों का जो है वो कर दिया जाएगा। तो जो भी यहाँ पर पहले से हैं जिनका हर एक काम आपका कंप्लीट हो गया है, तो 31 जनवरी से आप लोग को यहाँ पर स्कूल आवंटन जो है आपका होना स्टार्ट हो जाएगा। ये जो आपका 31 जनवरी अंतिम तिथि दिया गया है, तो यहाँ पर जो भी यहाँ पर छूटे शिक्षक अभ्यर्थी हैं जिनका काउंसलिंग नहीं हो पाया है या फिर जिनका औपबंधिक नियुक्ति पत्र नहीं मतलब मिल पाया है, तो सिर्फ उनके लिए यहाँ पर आपका जो डेट है वो आपका इकतीस जनवरी 2024 यहाँ पर आपका डिसाइड किया गया है। जो कि इसमें बहुत सारे शिक्षक नहीं होंगे, यहाँ पर बहुत कम ही जो है इस तरीके के शिक्षक होंगे जिनका यहाँ पर काउंसलिंग वगैरह जो है आपका कंप्लीट नहीं हो पाया है। तो इसलिए ये जो आपका इकतीस तारीख है आपसे यहाँ पर स्कूल आवंटन से लेकर किसी भी तरीके का आपका लेना देना नहीं है। आप लोग का जो स्कूल है हर एक चीज़ आपका कंप्लीट हो गया, तो छब्बीस जनवरी के बाद से यहाँ पर आप लोग का स्कूल जो आपका है वो आपका यहाँ पर आवंटन जो है आपका होना स्टार्ट हो जाएगा। और यदि मान लीजिए शिक्षा विभाग की तरफ से कोई उस तरीके का दिक्कत हो या फिर समस्या हो या फिर शिक्षा विभाग के माध्यम से आप लोग का डिले किया जाता है, तो भले ही ये जो आपका छब्बीस जनवरी है मतलब छब्बीस जनवरी के बाद तो इसमें आपका डिले हो जाए तो वो आपका अलग बात है, लेकिन ये जो आपका इकतीस जनवरी है इस डेट से आपका किसी भी तरीके का लेना देना जो है आपका नहीं है। जो कि बहुत सारे जो आपके ज़िले हैं वहाँ से हर एक चीज़ आपका कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर संभवतः सत्ताईस तारीख को यहाँ पर आपका स्कूल आवंटन हो जाएगा। मतलब आप यहाँ पर मान सकते हैं कि छब्बीस जनवरी के बाद से आप देखेंगे तो बहुत सारे जो आपके ज़िले होंगे जिसका काम पूरा कंप्लीट हो चुका है, बहुत सारे ज़िलों का काम भी आपका कंप्लीट हो चुका है, तो उनका यहाँ पर स्कूल जो आपका आवंटन है वो आपका यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से स्टार्ट जो है आपका कर दिया जाएगा।
अब यहाँ पर देखिए कुछ लोग यहाँ पर ये भी मतलब आप लोग का डाउट है, क्योंकि आप लोग का यहाँ पर क्वेश्चन था कि यहाँ पर क्या कि जिनका पटना में औपबंधिक नियुक्ति पत्र नहीं मिला है तो क्या उनके लिए ये आपका कोई नोटिस या फिर आपका प्रेस विज्ञप्ति है। तो देखिए आपके लिए ये प्रेस विज्ञप्ति नहीं है, क्योंकि आपको चाहे पटना में औपबंधिक नियुक्ति पत्र मिला या फिर आपको जिले में औपबंधिक नियुक्ति पत्र मिला तो वो आपको मिल चुका है, तो उससे यहाँ पर आपको कोई लेना देना नहीं है। ऐसा नहीं कि जिनको पटना में नहीं मिला है उनको यहाँ पर फिर से औपबंधिक नियुक्ति पत्र मिलेगा, तो ऐसा आपका बिल्कुल नहीं है। पटना में सिर्फ यहाँ पर पच्चीस हज़ार जो शिक्षक थे सिर्फ उनको ही औपबंधिक नियुक्ति पत्र मिला था, बाकी जो भी यहाँ पर बचे हुए शिक्षक थे आपको अपने अपने जिले में औपबंधिक नियुक्ति पत्र मिला था। तो आपको किसी भी तरीके से औपबंधिक नियुक्ति पत्र मिल गया है तो इससे ये जो आपका प्रेस विज्ञप्ति है इससे आपका किसी भी तरीके का लेना देना नहीं है। इस चीज़ को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जो भी यहाँ पर बीपीएससी टीआरई टू में सफल शिक्षक अभ्यर्थी हैं और बीपीएससी टीआरई फर्स्ट के सप्लीमेंट्री रिजल्ट में जो यहाँ पर सफल शिक्षक अभ्यर्थी हैं, तो यहाँ पर जो आप लोग का काउंसलिंग और जो आपका औपबंधिक नियुक्ति पत्र वितरण का अंतिम तिथि है वो आपका यहाँ पर इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस आपका दिया गया है। जो कि इस चीज़ को लेकर भी आप लोग के यहाँ पर डाउट या फिर कन्फ्यूजन है कि क्या सिर्फ इकतीस जनवरी को ही यहाँ पर आपका डेट है या फिर इकतीस जनवरी तक यहाँ पर, मतलब आज भी आप चाहेंगे या फिर कल भी जाएंगे या फिर सत्ताईस अट्ठाईस तारीख को जाएंगे तो आपका यहाँ पर काउंसलिंग और औपबंधिक नियुक्ति पत्र आपका मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से जो आपका डेट दिया गया वो आपका सिर्फ एक दिन आपका दिया गया है, इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस। आप यहाँ पर आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि काउंसलिंग कराने और औपबंधिक नियुक्ति पत्र प्राप्त करने की अंतिम तिथि दिनांक इकतीस जनवरी 2024 को यहाँ पर को आपका जो है आपका दिया गया है, को यहाँ पर संध्या के पाँच बजे तक आपका निर्धारित किया गया है। यानी इकतीस जनवरी 2024 को ही आपका काउंसलिंग भी होगा और औपबंधिक नियुक्ति पत्र भी मिलेगा। और यहाँ पर पाँच बजे तक आप यहाँ पर अपना काम कंप्लीट कराकर आप अपना औपबंधिक नियुक्ति पत्र प्राप्त जो है कर सकते हैं। तो इसलिए ध्यान रखिएगा ये कही डेट आपको यहाँ पर दिया गया है और ये आपका अंतिम मौका जो है आपका शिक्षा विभाग की तरफ से आपका दिया गया है। हालांकि बहुत मुश्किल था, ऐसा लग रहा था कि आप लोग को यहाँ पर डेट नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से मिला है तो एक ही दिन का सिर्फ आपको यहाँ पर डेट मिला है। तो इसलिए पूरा कोशिश करिएगा कि समय से आप यहाँ पर पहुँच जाएँ, या फिर आपको लग रहा है कि आप चलेंगे तो आप शाम हो जाएगा या फिर दोपहर के बाद होगा, तो आप कोशिश करिएगा कि एक दिन आप पहले ही उस ज़िले में आप यहाँ पर चले जाते हैं तो यहाँ पर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा जो है आपका रहेगा। एक दिन पहले आप चले जाएंगे तो कोई यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपका नुकसान नहीं हो पाएगा, लेकिन आप यहाँ पर समय से अपना काउंसलिंग और जो आपके औपबंधिक नियुक्ति पत्र है वो आप यहाँ पर प्राप्त जो है कर सकते हैं। तो इसलिए आप यहाँ पर डेट को जो है वो ध्यान रखिएगा। फिर यहाँ पर जैसे आप लोग का यह भी डाउट होगा कि जैसे कहाँ पर हमको जाना है, क्या यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से इस तरीके का आपका यहाँ पर बोला गया कि जो भी यहाँ पर छूटे हुए हैं सिर्फ उनको, तो क्या आपको यहाँ पर शिक्षा विभाग के जो कार्यालय है वहाँ पर जाना है? तो देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो भी यहाँ पर बीपीएससी की तरफ से आप लोग को जिला आवंटित किया गया है उस जिला का जो आपका जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय होगा उस जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय में जाकर आप लोग को यहाँ पर काउंसलिंग और जो आपके औपबंधिक नियुक्ति पत्र है ये आपको यहाँ पर प्राप्त करना है। जो कि आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपका बोला भी गया है।
आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपका बोला गया कि जो भी यहाँ पर अभ्यर्थियों को आवंटित जिलों में यहाँ पर क्या है कि आपको काउंसलिंग कराने को लेकर आपका जो जिला आवंटित किया गया होगा बीपीएससी की तरफ से, तो उसी जिले में यहाँ पर जाकर आपको काउंसलिंग और औपबंधिक नियुक्ति पत्र आपको यहाँ पर प्राप्त जो है करना है। इसलिए आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं, जो भी इस तरीके से अपना काउंसलिंग और औपबंधिक नियुक्ति पत्र आप प्राप्त नहीं किए हैं, तो आप यहाँ पर हर एक चीज़ डॉक्यूमेंट्स अपना कंप्लीट रख लीजिए, फोटोकॉपी वगैरह करा के फाइल वगैरह में आप यहाँ पर पैक कर लीजिए, ताकि ऐसा ना हो कि जब वहाँ पर आप जाएँ तो वहाँ से आपका किसी भी तरीके का समस्या हो तो फिर आपका समस्या होगा, तो आप एक तरीके से देखेंगे तो आप यहाँ पर छूट जाएंगे और फिर छूटेंगे तो आपको कोई यहाँ पर दोबारा मौका जो है आपका नहीं मिलेगा। तो इसलिए इस बात को ध्यान रखना है। बाकी कुछ ऐसे भी शायद शिक्षक आप होंगे या फिर बहुत मुश्किल है कि ऐसे कोई होगा जिनका यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और काउंसलिंग आपका कंप्लीट हो चुका है, लेकिन जो आपके तदर्थ नियुक्ति पत्र है वो आपको यहाँ पर प्राप्त नहीं हुआ है। तो देखिए, आपको तदर्थ नियुक्ति पत्र नहीं मिला है यानी औपबंधिक नियुक्ति पत्र नहीं मिला है, तो भी आप यहाँ पर इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को जाकर आप अपना जो औपबंधिक नियुक्ति पत्र है, जो भी आपका जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय होगा, वहाँ पर जाकर आप प्राप्त जो है कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो आपका काउंसलिंग है और जो आपके औपबंधिक नियुक्ति पत्र है दोनों आपका यहाँ पर मिलेगा। तो यदि पहले से आपका हर एक चीज़ कंप्लीट हो गया है तो आप अपना जो औपबंधिक नियुक्ति पत्र है, तदर्थ नियुक्ति पत्र है, वो आप यहाँ पर प्राप्त जो है कर सकते हैं। तो इस चीज़ को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जैसे कुछ ऐसे भी शिक्षक हैं जिनको यहाँ पर मतलब आप लोग का डाउट है कि आप यहाँ पर जो B P S C T R E first हुआ था तो उस, उसमें यहाँ पर क्या है कि आप लोग काउंसलिंग वगैरह के लिए नहीं गए थे, तो क्या आपको यहाँ पर काउंसलिंग कराने और, और औपबंधिक नियुक्ति पत्र को लेकर क्या आपका ये प्रेस विज्ञप्ति है? तो देखिए आपके लिए यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर जो बीपीएससी टीआरई फर्स्ट का है तो बीपीएससी टीआरई फर्स्ट का जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट है, सिर्फ उसमें जो शिक्षक हैं सिर्फ उनके लिए ये जो आपका प्रेस विज्ञप्ति है सिर्फ उनके लिए है, आपके लिए नहीं। आप यहाँ पर जो बीपीएससी टीआरई फर्स्ट था उसमें आप सप्लीमेंट्री रिजल्ट में नहीं है, बल्कि स्टार्टिंग वाला जो आपका रिजल्ट है तो उसमें है, तो उससे आपको यहाँ पर कोई भी आपको यहाँ पर मौका शिक्षा विभाग की तरफ से आपका नहीं दिया गया। तो इस चीज़ को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। डेट वगैरह आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। बाकी इसके अलावा कोई और देखिए कुछ ऐसे भी हैं जिनको मतलब आप लोग का मतलब कहना है कि हम काउंसलिंग वगैरह नहीं करा पाए हैं या फिर हम काउंसलिंग के लिए नहीं गए, क्या मौका मिलेगा? तो बिल्कुल आपके लिए तो ये प्रेस विज्ञप्ति है, क्योंकि कल जो हम कम्युनिटी में पोस्ट किए थे तो उसमें कुछ शिक्षक अभ्यर्थी थे जिनका यहाँ पर डाउट था कि क्या हमको यहाँ पर मौका मिला है। तो आप इस प्रेस विज्ञप्ति को थोड़ा सा मतलब पढ़ भी लिया करिए, ये तो आप लोग के लिए यहाँ पर जो है आपका दिया गया है। तो इसलिए इस डेट को आपको ध्यान ध्यान में रखते हुए हर एक चीज़ आपको यहाँ पर कंप्लीट करते हुए सिर्फ आपको वहाँ पर एक दिन का मौका मिला है, तो आप ऐसा करिएगा, ऐसा कर सकते हैं, मतलब ऐसा बिल्कुल आप यहाँ पर करिएगा कि जिस दिन आप जाएँ उसी दिन हर एक चीज़ आपका यहाँ पर कंप्लीट जो है आपका हो जाए। किसी भी तरीके का आप आधा अधूरा काम या फिर आधा अधूरा आप पेंडिंग डॉक्यूमेंट्स लेकर मत जाएगा, हर एक चीज़ जो आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे कंप्लीट जो है आपको यहाँ पर लेकर जाना है, ताकि जब वहाँ पर जाएँ तो आपका एक ही बार में जो आपके काउंसलिंग वगैरह है, जो भी यहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है, हर एक चीज़ आपका कंप्लीट जो है आपका हो जाए। तो अभी के लिए यही अपडेट है। बाकी जैसे भी जो कोई भी अपडेट होगा, इन्फॉर्मेशन होगा, हर एक चीज़ हम इस platform right to education India जो है वो शेयर कर देंगे। और अभी तक इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, सब्सक्राइब करते हुए लाइकन को प्रेस जो जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.